नमस्कार दोस्तों, Garden gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। अगस्त का फर्स्ट वीक होने लगा है और मेरे गार्डन में बहुत सारा फूल खिला है। तो आज इस वीडियो में ऐसे दस पौधे देखेंगे जो कि अभी ज़ोरदार फूल दे रहे हैं और आप नर्सरी से अभी इनको ला के लगा सकते हैं। पहला है दोस्तों एडेनियम, और एडेनियम अभी देखिए बहुत बढ़िया खिलता है बारिश में, और बारिश में रोट होने का चांस भी इसका रहता है, तो मीडिया आपका बहुत अच्छा रहना चाहिए। आ, मीडिया जब आप ले रहे हैं तो मोटा बालू जो आता है बजरी, उसे आप मिलाइए और उसमें अगर आप लगाते हैं तो बहुत बढ़िया रहता है, पानी ड्रेन आउट हो जाता है और पानी गमले में आपका ठहरना नहीं चाहिए, नहीं तो ये गल जाता है दोस्तों और पत्ता भी पीला होने लगता है। ये सांता क्लॉज वेराइटी है, देखिए एज सब आता है इसका वाइट और रेड, और बहुत प्यारा फूल दोस्तों, बहुत सुंदर दिखता है ये। और एक देखिए एडेनियम का वैरायटी, ये आपका डॉटेड आता है, आपका रेड में वाइट डॉट सब आता है दोस्तों, और ये डबल पेटल में रहता है और बहुत सारा खिलता है। ये डबल पेटल सब हैवी ब्लूमर रहते हैं और मल्टी पेटल सब एक एक फूल देते हैं और खिलने में भी बहुत टाइम लगाते हैं दोस्तों। एडेनियम खासकर आपका जून जुलाई अगस्त बहुत बढ़िया खिलते हैं और अभी आप थोड़ा थोड़ा फर्टिलाइज़र अगर देते हैं इनको तो बहुत बढ़िया रहता है। नेक्स्ट पौधा है हमारा बालसम। बालसम को आपका गुल मेहंदी भी बोलते हैं और इसके ऊपर मैं एक वीडियो लाया था इसके केयर के ऊपर, और देखिए नीचे से ऊपर तक फूलों से भरा हुआ है दोस्तों। तब मैं जब दिखाया था आपको वाइट नहीं खिला था, देखिए वाइट भी खिलने लगा है अभी और बहुत बढ़िया बढ़िया फूल देता है। और ये देखिए फूल कम लास्टिंग करता है, एक के बाद एक खिलता रहता है। देखिए फूल सब गिर रहे हैं और पानी इसको ज़बरदस्त चाहिए जब इसमें फूल आया हो, नहीं तो ये मुरझा जाता है दोस्तों। अभी 10-12 दिन हो गया बारिश नहीं हो रहा है तो बहुत दिक्कत हो रहा है और पौधों में बहुत पानी देना पड़ रहा है। समर में जैसे पानी देना पड़ रहा था दोस्तों, वैसा ही हालत हो गया है अभी। और ये गुल मेहंदी अभी बहुत बढ़िया सीज़न है, आपका सितंबर तक ये खिलेगा और इसका सीड से आप इसे लगा सकते हैं। नेक्स्ट पौधा है हमारा दोस्तों ब्लीडिंग हार्ट। ब्लीडिंग हार्ट का देखिए वेरीगेटेड वैरायटी और कितना सुंदर सुंदर फूल दिया है ये। आपका पत्ता भी बहुत सुंदर दिखता है और फूल भी देखिए इसमें बहुत कमाल का आता है और फूल के सेंटर से एक रेड कलर का और एक फूल निकलता है, तो देखने में बहुत प्यारा है। इसका नॉर्मल वैरायटी आप देख चुके होंगे, लेकिन ये वेरीगेटेड देखिए बहुत प्यारा प्यारा पत्ता है दोस्तों। और ये नर्सरी में मिल जाता है, तो मिलेगा तो आप ज़रूर ख़रीद के लाइएगा। ये एक सेमी वाइन होता है और प्रूनिंग करते हैं तो कॉम्पैक्ट होकर रहता है, नहीं तो वाइन जैसा हो जाता है दोस्तों।
नेक्स्ट पौधा है हमारा थीटोनिया। थीटोनिया देखिए रेड कलर में, डीप रेड कलर में, और फूल तो सिंगल पेटल में आता है, लेकिन कलर देखिए इसका वाइब्रेंट रेड में रहता है दोस्तों। इसका पत्ता देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, और ये हाइट में फूल देता है, करीब देखिए आपका तीन साढ़े तीन फीट में फूल देता है। और फूल भी देखने में बहुत बढ़िया लगता है, बटरफ्लाई और हनी बी को ये अट्रैक्ट करता है। तो बहुत बढ़िया फूल और लॉन्ग लास्टिंग वाला फूल बोलूँगा, जीनिया जैसा ही रहता है दोस्तों। नेक्स्ट पौधा है हमारा जीनिया, जीनिया प्रोफ्यूजन। और देखिए बहुत झाड़ जैसा बन गया है दोस्तों और बहुत सारा फूल दे रहा है। देखिए ये वाइट कलर का है और अभी गार्डन में बहुत कम फूल हैं, लेकिन ये जीनिया के लिए गार्डन में कलर आ रहा है दोस्तों। तो ये सब आपके गार्डन में ऑफ सीजन में भी कलर ऐड करते हैं और ये एक ऐसा वैरायटी है, साल में किसी भी सीजन में आपको फूल दे देगा। और ये देखिए, ये जो देख रहे हैं आप, ये हेल्दी फ्लावर सब हैं, यहाँ से आप सीड कलेक्ट कर सकते हैं। ये सब फूल से आप सीड नहीं रख सकते, ये वाला सीड पॉड देगा दोस्तों। तो ऐसे में इसका सीड कलेक्ट कीजिए। ये देखिए और एक बढ़िया फूल है, ये सीड से भी और कटिंग से भी बन रहा है दोस्तों। कटिंग से मैं बहुत सारा बनाए हूँ और मैं दिखा भी रहा हूँ आपको। चलिए उस तरफ चलते हैं। ये देखिए इस गमले में मैं सब कलर का कटिंग लगा दिया हूँ और वो हो गया है दोस्तों। ये देखिए ऑरेंज कलर का है, ये आपका बाई कलर है सिंगल पेटल में। और ये देखिए वाइट, ये सब मैं कटिंग से बनाया हूँ और बहुत बढ़िया ग्रोथ में आ गया है। देखिए गमला कलरफुल लगेगा जब सब कलर का फूल खिलेंगे। रेड देखिए दोस्तों कितना बढ़िया खिल रहा है और बहुत सारा फूल है, आप काउंट भी नहीं कर सकते हो। बहुत छोटा छोटा लेकिन ज़बरदस्त फूल दिया है ये। और ये दो तीन गमले में है मेरा और सब मिल के देखिए बहुत बढ़िया लग रहे हैं। नेक्स्ट पौधा है हमारा रेड अलामंडा। और ये देखिए दोस्तों बहुत कमाल का फूल दिया है और सेंटर देखिए इसका ब्लैक आता है और ये पिंक से अलग होता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं ये पिंक अलामंडा है, लेकिन पिंक नहीं है दोस्तों। और ये चेरी कलर बोल सकते हैं आप। और ये बहुत बढ़िया बढ़िया फूल दे रहा है। मीडियम साइज का आता है फूल इसका, ज़्यादा बड़ा तो नहीं। और रेगुलर ये फूल दे रहा है और बर्ड्स भी देखिए रेगुलर बन रहे हैं इस पर। फ्लावरिंग सीजन में इसको पानी कम मत कीजिएगा, पानी रेगुलर दीजिएगा। और गमला सूखा नहीं छोड़ना है आपको, नहीं तो फूल सब सूख जाते हैं दोस्तों, नहीं तो ये फूल सब लास्टिंग करेंगे आपका छः से सात दिन। नेक्स्ट पौधा है हमारा मुसेंडा। मुसेंडा का रेड देखिए, इसका बहुत प्यारा फूल आता है दोस्तों और सेंटर से एक्चुअली इसका फूल आता है। ये देखिए ये जो है, और ये सब ब्रैक्ट सब हैं, लेकिन ये भी बहुत कमाल का दिखते हैं और मेन अट्रैक्शन यही रहते हैं दोस्तों। येलो कलर का इसमें एक स्टार जैसा फूल आएगा, लेकिन बटरफ्लाई को अट्रैक्ट करने के लिए ये सब ये ब्रैक्ट्स बनाते हैं। और मुसेंडा एक इजी टू केयर प्लांट है और रेड थोड़ा मिलता नहीं है, रेयर है। और पिंक दोस्तों बहुत आसानी से मिल जाता है। और इसमें देखिए अभी रेगुलर फूल आएंगे आपका जुलाई और अगस्त में। ये प्लांट को ज़्यादा धूप नहीं चाहिए, मॉर्निंग का सनलाइट में आप रखिए। और बहुत सेंसिटिव प्लांट है दोस्तों। इसको ज़्यादा हार्श केमिकल से भी बचाइए, ज़्यादा फर्टिलाइज़र आप देंगे तो पत्तों में स्पॉट आता है। और ये देखिए पत्ता भी बहुत प्यारा लगता है, शाइनिंग ग्रीन कलर में रहता है लीव्स इसका और पत्तों से ही आपको पता चल जाएगा प्लांट कितना हेल्दी है आपका। नेक्स्ट पौधा है हमारा दोस्तों डॉग फ्लावर। ये देखिए कितना बड़ा फूल है और फूल का कलर भी बहुत प्यारा आता है। ये एक वाइन होता है और बहुत तेज़ी से बढ़ता है बारिश के महीने में। और सेंटर इसका देखिए ब्लैक जैसा रहता है और फूल दोस्तों आपका सात से आठ इंच तक रहता है। और पत्ता देखिए इसका पत्ता मैं दिखा रहा हूँ, पत्ता ऐसे आपका हार्ट शेप में रहता है। तो अभी बहुत बढ़िया खिलेगा ये और दो तीन महीना। नेक्स्ट पौधा है हमारा मोगरा। मोगरा देखिए दोस्तों बारिश के महीने में भी बहुत ज़ोरदार खिलता है और ये हाइब्रिड वैरायटी है, इसे मदन बाण मोगरा बोलते हैं। और पेटल काउंट भी बहुत बढ़िया रहता है। और ये देखिए स्टार जैसा फूल सब रहते हैं दोस्तों। और ये पौधा भर जाता है फूलों से, बहुत प्यारा प्यारा फूल देता है और बारिश में भी फूल खिलता है दोस्तों। समर से लेके अभी तक देखिए नॉन स्टॉप ये खिल रहा है। और फर्टिलाइज़र बस आप हर बीस दिन में आप डालिएगा। नेक्स्ट पौधा है हमारा दोस्तों कनेर। कनेर का ये देखिए ड्वार्फ वैरायटी और इसका पत्ता भी अगर आप देखेंगे तो बहुत छोटा छोटा आएगा। देखिए बहुत छोटा पत्ता है और इसे आप गमले में भी लगा सकते हैं। ड्वार्फ वैरायटी है। इसका देखिए वाइट वैरायटी और इसका बहुत सारा कलर आता है। और वाइट मेरे पास तीन साल हो गया है दोस्तों और हर ब्रांच पे इसका अभी फूल आ रहा है। ये एक जहरीला पौधा रहता है और बच्चों के पहुंच से दूर रखना चाहिए। और ये बटरफ्लाई होनी भी ये सभी को अट्रैक्ट करता है दोस्तों और डिजीज कुछ भी नहीं लगता है और बहुत हार्डी प्लांट रहता है, मरता नहीं है आसानी से। तो बिगनर्स के लिए बेस्ट प्लांट है, इसे लाकर लगाना चाहिए। नेक्स्ट पौधा है हमारा मुसेंडा का पिंक दोस्तों। देखिए इसमें भी सेंटर से येलो कलर का स्टार आ रहा है और इसका फूल भी देखिए बहुत कमाल का रहता है दोस्तों। नीचे अगर आप लगाते हैं तो बहुत बढ़िया रहता है, झंझट कम रहता है। और गमले में अगर लगाते हैं तो बारह से चौदह इंच के गमले में लगाना चाहिए, क्योंकि बार बार रिपोर्ट करना नहीं पड़ता है आपको। और ये बूसी प्लांट है और जितना ब्रांच निकालेगा दोस्तों उतना फूल आता है इसमें। इसमें भी हर बीस दिन में फर्टिलाइज़र चाहिए, तो आप रेगुलर इसमें फर्टिलाइज़र देते रहिएगा। और देखिए ये फूल सब आपका बहुत दिन तक लास्टिंग करते हैं और अभी ऑफ सीजन में आपके गार्डन में कलर ऐड करते हैं। आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, आप वीडियो तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे सपोर्ट कीजिएगा। और ऐसे नए नए वीडियो और जानकारी वाला वीडियो मैं लेके आऊँगा दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो आ रहा है मेरा एच ई टेस्ट के ऊपर, मालती लता, उसके केयर के ऊपर एक वीडियो आएगा, सेंटर्ड फूल रहता है दोस्तों। और ऐसे वैरायटी वैरायटी का पौधा देखने के लिए चैनल पे ज़रूर जुड़े रहें। आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करते रहिएगा, इससे मेरा हौसला अफजाई रहता है दोस्तों। तो फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में। नमस्कार।